चले case number five, when more than two house, more than two house, या ये केस भी आपका थोड़ा सा टिपिकल हो जाएगा। हम्म, चलो कर ही लेते हैं। अब मोर देन टू हाउस में क्या है, मान लो आपका एक घर ये है, more than two house all are self occupied, सभी के सभी में बोलते हो कि हम ही रहते हैं। मान लो एक घर, आपके दो घर, आपके तीन घर, तो दो घर से ज्यादा हो गए आपके। तो गवर्नमेंट का कहना है कि भैया जो दो घर आपके हैं, दो घर से ज्यादा, तो इसमें जैसे इसका नाम डाल देते हैं एच वन, इसका नाम है एच टू, इसका नाम है एच थ्री। अगर ये तीन घर है, चाहे आपके पास दस घर है, किराए पे दे रखे है, सरकार बोलती है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, किराए पे दे रखा है, जिसको घर की जरूरत है उसे तो मिल गई ना घर, कैसे भी मिला हो। लेकिन आप बोलते हो तीनों घर में हम ही रहते हैं, किराए पे दे ही नहीं रखा, यानी एच वन को भी बोल रहे हो कि हम सेल्फ ऑक्यूपाइड कर रहे हैं, एच टू को भी बोल रहे हो कि हम सेल्फ ऑक्यूपाइड कर रहे हैं, और एच थ्री को भी बोल रहे हो कि सेल्फ ऑक्यूपाइड कर रहे हैं, तीनों घर को। तो गवर्नमेंट का कहना है भाई तेरे एक घर तो सेल्फ ऑक्यूपाइड हम भी नहीं रोक सकते, एक और तेरे को एक्स्ट्रा देते हैं कि उसको भी सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लेंगे, उसके अलावा जितने भी घर होंगे तेरे उसको हम let out मान लेंगे।
मतलब यानी इसमें से कोई भी दो घर आप सेल्फ ऑक्यूपाइड मानो और एक घर को आप क्या मानो, लेट आउट मानना पड़ेगा। यानी चलो कैसे, मान लो मैंने म्युनिसिपल वैल्यू बोला दो लाख, तीन लाख, चार लाख, मैंने फेयर रेंट बोला तीन लाख, पाँच लाख, तीन लाख, मैंने स्टैंडर्ड रेंट बोला दो लाख, छह लाख, सात लाख। इसके बाद क्योंकि तीनों घर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो क्या एक्चुअल रेंट होगा यहाँ पे? नहीं होगा। मैंने एमटी बोल दिया fifty thousand, thirty thousand, twenty thousand और बोला कि आपको इनकम फ्रॉम house property निकाल के बताओ। तो सर सेल्फ ऑक्यूपाई के केस में तो भैया वैसे नॉर्मली देखा जाए अगर एक घर होता तो मैं तो सीधा बोल देता income from house property zero. अगर मेरे पास दो घर भी होते तो मैं बोल देता पहले घर से भी जीरो और दूसरे घर से भी, लेकिन मेरे पास जब तीन घर हो गए तो एक को मुझे लेट आउट मान के करना पड़ेगा। सर लेट आउट मान के कैसे करना पड़ेगा देखिए, और इसके अंदर आपके ऊपर चॉइस है, आप भले ही इस घर में रह रहे हैं, आपकी मर्जी है कि आप ये बोल दीजिए सरकार को कि हम इस घर में रह रहे हैं और आप इसके ऊपर टैक्स दे दीजिए। तो जिस घर में रह रहे हैं जरूरी नहीं है कि उसी के ऊपर आपको लेट आउट मानना है। तो सरकार ने बोला ऑन योर चॉइस, तो आप टैक्स के पर्पज से क्या करोगे वो सारी बातों को देखेंगे। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, तीनों घर को हमने क्या करा, एक बार लेट आउट मान लिया। एक बार तीनों घर को लेट आउट मान लो, पहले घर को भी, दूसरे घर को भी, तीसरे घर को भी लेट आउट मान के मैं कैलकुलेशन समझा रहा हूं तो अभी समझ में आ जाएगा। ये हमारा है क्वेश्चन। इस तीनों घर को अगर मैं लेट आउट मान लेता हूं तो सबसे पहले हमारा यहाँ पे जीएवी क्या होगा बताओ। जीएवी लेट आउट मानूंगा तो जीएवी तो निकलेगा ना। मैं अज्यूम कर रहा हूं तीनों घर वैसे सेल्फ ऑक्यूपाइड है, लेकिन मान लो एक बार को तीनों घर को लेट आउट मान लिया। इसका जीओबी जीएबी क्या होगा, इन दोनों में से हायर तीन लाख, इन दोनों में से लोअर दो लाख, तो दो लाख। इसका जीएबी क्या होगा सर, पांच लाख, पांच और छह लोअर पांच लाख। इसका जीएबी क्या होगा सर, चार लाख। इसमें से माइनस क्या करेंगे हम, एमटी। एमटी क्या है, फिफ्टी के। एमटी क्या है, थर्टी के। एमटी क्या है, ट्वेंटी के।
तो यहाँ पे देखा जाए तो क्या आ गया, 1.5 लाख, यहाँ पे आ गया 4.7 लाख, यहाँ पे आ गया हमारा 3 पॉइंट, इसमें से क्या माइनस करोगे 24 ए, इसमें आ जाएगा माइनस फोर्टी फाइव के, 3.8 है, एक लाख पाँच हजार। ये क्या आ गया एन ए, अरे एन ए भी तो ऊपर ही आ गया था, I H P, ये आ गया एन ए वी एक लाख पाँच हजार। दूसरे का क्या आया thirty percent, one forty one, इसमें से जब माइनस कर दोगे तो three twenty nine, three eighty का आ गया thirty percent, one one four, minus करोगे तो टू डबल सिक्स, ये आ गया। चलो अगर मैं एक सवाल आपसे पूछूं कि इस तीनों घर, जो भी तीनों घर हैं, इस तीनों घर को एक बार आप मान लो एक्चुअल में सेल्फ ऑक्यूपाइड, तीनों घर को क्या मान लो आप सेल्फ ऑक्यूपाइड, तो इस केस में हमारा क्या होगा I H P. अगर हम तीनों को सेल्फ ऑक्यूपाइड मानते तो जीरो, यहाँ पे भी जीरो और यहाँ पे भी जीरो। क्या ये बात समझ में आई? मैंने कैलकुलेशन के लिए। अब हम अपने मनपसंद चीजों को करते हैं। चलो मनपसंद चीजों का मतलब है कि हम एक काम करते हैं, हम इस दो घर को सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लेते हैं, एक को let out मान लेते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट ने यही बोला है ना, किसी भी दो को मान लो आप क्या सेल्फ ऑक्यूपाइड और बाकी को क्या मान लो आप। तो मैं ऐसा करता हूं, point number case number one, मैं सिचुएशन नंबर वन कर लेता हूं। Situation number one, situation number one में क्या कर लेता हूं मैं, H one and H two को क्या मान लेता हूं सेल्फ ऑक्यूपाइड, और एच थ्री को क्या मान लेता हूं मैं let out. यही करोगे। चलो इनकम निकाल लेते हैं। I H P income from house property, income from house property H one से कितना होगा जीरो, एच टू से कितना होगा जीरो, एच थ्री से कितना होगा, हमने एक बार let out इसलिए कर लिया ताकि मैं डायरेक्टली लिख दूं यहाँ पे दो लाख छियासठ हजार। टोटल इनकम कितना हो गया अगर मैं ये सिचुएशन रखूंगा तो मेरी इनकम कितनी आएगी, दो लाख छियासठ हजार, और मुझे दो लाख छियासठ हजार के हिसाब से भरना पड़ेगा। अब एक काम करते हैं कि इस घर को हम पहले घर को let out मान लेते हैं और बाकी के दो को सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लेते हैं, ठीक है ना। ऐसा कर सकते हैं ना कि यार इसको किराए पे मान लो, बाकी दो को क्या मान लो, सेल्फ ऑक्यूपाइड। चलिए, मेरा कहने का मतलब है सिचुएशन, सिचुएशन नंबर टू, मैं बोल रहा हूं कि एच वन को मानो आप let out, H two को क्या मानो आप सेल्फ ऑक्यूपाइड, और एच थ्री को भी क्या मानो आप सेल्फ ऑक्यूपाइड। तो चलो, income from house property, income from house property. अब बताओ एच वन से इनकम क्या होगी, देख लेते हैं, एक लाख पांच हजार। Let out मानोगे तो एक पांच लिखना पड़ेगा ना, एक लाख पांच हजार। एच टू से इनकम क्या होगी, जीरो, और एच थ्री से इनकम क्या होगी, फटाफट कमेंट में बताओ। एच थ्री से इनकम क्या होगी, zero. If four house are self occupied, if four house, चार घर होंगे तो दो को आपको मानना पड़ेगा सेल्फ ऑक्यूपाइड, बाकी दो को let out मानना पड़ेगा, इसको भी जीरो। तो यहां पे इनकम कितनी बनी, एक लाख पांच हजार। एक और सिचुएशन बना लेते हैं, सिचुएशन थ्री। मैं ऐसा कर लेता हूं, एच वन को मान लेता हूं सेल्फ ऑक्यूपाइड और एच थ्री को मान लेता हूं सेल्फ ऑक्यूपाइड, और अब एच टू को मान लेता हूं मैं let out. अब इससे ज्यादा तो केस बन ही नहीं सकते ना, आप खुद सोचो, इससे ज्यादा तो केस बन ही नहीं सकते। तो एक ये केस बना लेता हूं। तो I H P जो रहेगा मेरा, जो I H P रहेगा क्या रहेगा, एच वन क्या होगा जीरो, एच टू क्या होगा, let out मान रहे हैं हम, तो एच टू का रहेगा हमारा तीन लाख उनतीस हजार, और एच थ्री को क्या माना हमने, तो आंसर क्या आ गया। तो आपको income tax इसलिए सिखाया जाता है कि आप बहुत सारे लोगों की टैक्स में हेल्प कर पाओ, और टैक्स में हेल्प करने का मतलब है आप उसके टैक्स को कम से कम करके दिखाओ विद रूल एंड रेगुलेशन। ऐसा नहीं कि चोरी करना बताना है आपको, रूल एंड रेगुलेशन के हिसाब से, लॉ को मद्देनजर रखते हुए। तो भाई मैंने बोला कि भाई अगर मैं ये सिचुएशन बनाऊंगा, अपने क्लाइंट को बोलूंगा यार इस सिचुएशन में तो तेरा दो छियासठ की इनकम आ रही है, इस सिचुएशन में तेरी इनकम आ रही है एक पांच और इस सिचुएशन में तेरी इनकम आ रही है तीन उनतीस। सरकार ने बोला तू जो मर्जी बोलेगा, सिचुएशन कोई भी मान ले मैं मान लूंगा। तो आप बताओ अपने क्लाइंट को या जिसको आप सजेशन दोगे उसको आप ज्यादा इनकम वाला ऑप्शन बताओगे या कम इनकम वाला ऑप्शन बताओगे? कम इनकम वाला ऑप्शन बताओगे। तो कम इनकम वाला जब आप ऑप्शन बताओगे तो कौन सा सिचुएशन बेटर है, सिचुएशन वन, टू और थ्री, बताओ कौन सा ऑप्शन रहेगा आपका? आईएचपी अब सरकार को बता दो आप, अभी ये तो आप इंटरनली कैलकुलेट कर रहे थे तो आपको आईएचपी बताना है। तो सिचुएशन वन ठीक है या सिचुएशन टू ठीक है या सिचुएशन थ्री ठीक है, कौन सा ठीक है आपका? टू वाला। तो आंसर हो जाएगा हमारा एक लाख पांच हजार। लेकिन कोई बोलता है मैं, मैं तो ये इससे ऐसे ये वाला मेरे को बढ़िया लग रहा है, तो सरकार बोलेगी भर दे टैक्स, मना थोड़ी किया है। लेकिन एग्जाम के अंदर आपको जो मिनिमम टैक्स जहां पे आएगा वो आपको घर को क्या मानना है, उस जहां मिनिमम टैक्स आएगा वो सिचुएशन बेस्ट है। अब एक चीज और भी नोटिस करने वाली बात है सर, क्या नोटिस करने वाली बात है, आप देखो, आप ध्यान रखना कि जिसके अंदर, जिसके अंदर हमने क्या करा, let out मानना है, तो जिसकी इनकम सबसे कम हो उसको let out मान लो, और जिसकी इनकम सबसे ज्यादा हो उसको सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लो। तो इसकी इनकम ज्यादा थी, इसकी इनकम भी ज्यादा थी, और इसको तीनों में से सबसे कम इनकम कौन सी है, तो इसको ही हम क्या मान ले, let out, और इसको मान लो सेल्फ, और सेल्फ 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 मानते ही दोनों क्या हो जाएंगे, जीरो, तो इनकम बनेगा ये। तो पहचानने का झट से तरीका ये है, लेकिन एग्जामिनर को झट से तरीका नहीं चाहिए। एग्जामिनर बोलेगा ऐसे करके दिखाओ मुझे, तीनों चीजें ऐसे सिचुएशन बना के दिखाओ और फिर एक फैसला लिखो कि भैया कौन सा ऑप्शन बेस्ट है। तो मैं लिखूंगा according to minimum tax liability, यानी अकॉर्डिंग टू टैक्स के अकॉर्डिंग सिचुएशन कौन सा, कौन सा सिचुएशन है हमारा, two is best for SSC because there is calculate minimum taxable income, कम से कम टैक्सेबल इनकम आया है इसलिए इसे हम बेस्ट मान लेंगे। बताइए यहां तक समझ में आया? अब एक बच्चे ने कहा सर चार घर हो, तो चार घर के केस में दो घर को तो सेल्फ ऑक्यूपाइड मानोगे, ठीक है, बाकी के दो घर को क्या मानना पड़ेगा आपको, let out मानना पड़ेगा। तो वहां पे चार सिचुएशन बन जाएंगे, है ना। एक को पहले दो को let out मानोगे, दो को सेल्फ ऑक्यूपाइड, फिर बीच वाले दो को let out. तो ऐसे जब कॉम्बिनेशन बनाओगे तो चार सिचुएशन। एक ने बोला पांच घर है तो दो को सेल्फ ऑक्यूपाइड और बाकी तीन को क्या करना पड़ेगा, let out. तो यहाँ पे भी सिचुएशन कितने बन जाएंगे, पांच सिचुएशन कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा। और where minimum taxable income है house from, income from house property, उसे ही हम क्या मान लेंगे, यही हमारा आंसर है जो एग्जामिनर को हमें लिख के देना है। समझ में आई बात आपको? बताइए कोई दिक्कत यहां तक?
बताइए यहां तक कोई दिक्कत? तो हमने कितने केसेस कर लिए सर? पांच केसेस कर लिए। अब एक केसेस रहता है अभी सर, अब कौन सा केसेस रह रहा है? वैकेंसी वाला, और उसको मैं छठा केस ना मान के जो पार्ट टू करवाऊंगा उसके अंदर मैं कराऊंगा। उसके लिए एकदम फ्रेश माइंड होना चाहिए, क्योंकि उसमें कॉम्प्लिकेशन आने के बाद ना बच्चा एग्जाम से पहले तक वो चीजें पूछता है, तो मैं ये नहीं चाहता कि वो पूछे। मैं उसके अंदर पूरा दिन लगा दूंगा, मतलब पूरी क्लास एक, और उस पूरी क्लास को लगाने के बाद अच्छे से जब तक क्लियर नहीं हो जाता तो आगे नहीं बढ़ूंगा। इसके बाद हमारा सिंपल सा एक टॉपिक रहेगा मुंशी आ, इंटरेस्ट का। इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करते हैं, ट्वेंटी फोर बी, तो इंटरेस्ट कैलकुलेट करने का देखेंगे। उसके बाद फिर बुक के क्वेश्चंस आपके स्टार्ट हो पाएंगे। income tax में ना सबसे बड़ी यही समस्या है, जब तक आप सारे थ्योरी और सारे लॉजिक और सारे इसके पॉइंट्स में क्या-क्या रूल्स है नहीं समझ लेते तो आप क्वेश्चन को हाथ भी नहीं लगा सकते, क्योंकि हर एक क्वेश्चन में रूल अप्लाई करेगा। मैं वही देख रहा था आपके सामने, देखो मैं देख रहा था चलो बच्चों को ये कराते हैं, पर देखा यार वेकेंट का आ गया और वेकेंट अभी कराए नहीं तो ये भी नहीं होगा। फिर मैंने सोचा चल यार भाई ये कराते हैं, तो देखा गया तो यहाँ पे let out है और यहाँ पे कुछ दिनों के लिए फिर से वेकेंट आ गया, तो कुछ पार्ट सेल्फ ऑक्यूपाइड, ये वाला तो हो सकता है it self occupied by R, इससे इस डेट तक और इससे इससे let out, ये वाला तो इनफैक्ट हो सकता है। तो आज की क्लास में sir in case of multiple house always two house of self occupied, yes yes बिल्कुल, हमेशा दो घर लेंगे। तो आज की क्लास में हमें इतने ही करे हमने सिर्फ पांच केसेस। अगली क्लास में बिल्कुल फ्रेश माइंड से हम करेंगे एक और सिचुएशन, इसके बाद अगली क्लास में ही हमें इंटरेस्ट वाला पार्ट भी कवर कर लेंगे। मतलब अगली क्लास के बाद हम बुक का कोई भी क्वेश्चन उठा के करने बैठे मतलब कर सकते हैं। फिर अगली क्लास से आपको होमवर्क में मिलना चालू हो जाएगा। बुक्स आपकी आ गई है मार्केट में, मैंने दे दिया है आप सभी को, बता भी दिया है किस तरीके का इमेज है। इमेज डाल दिया था कि सारे बुक्स का फोल्डर में, धीरज इमेज डाला है क्या हमने फोल्डर का, बुक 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 के फोल्डर का इमेज नहीं डाला, तो इसको डाल देना ताकि बच्चे जो खरीदे वो देख के करें। लिंक का मांग रहे हैं ना, लिंक अमेज़न वगैरह पे आया नहीं है, नहीं तो मैं निकाल के दे देता। चलो ठीक है, अगली क्लास में मैं दे दूंगा। वेरी वेरी गुड नाइट, और अगली क्लास में हम मिलते हैं, और अगली क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है और वहाँ पे ओल्ड रिज्यूम और न्यू रिज्यूम भी आ जाएगा बीच में। तो अगली क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो बच्चे नई क्लास है उनको कहूँगा भैया पूरी क्लासेस देख के फिर अगली क्लास में बैठना, क्योंकि अगली क्लास बहुत इंटरेस्टिंग है।